Dosto, ration card को लेकर के सरकार ने एक नई मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है, जिसमें कई सारे सर्विसेज को जोड़ा गया है, जिनको आप घर बैठे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मोबाइल ऐप से आपका aadhar card जुड़ा है कि नहीं चेक कर सकते हैं। साथ ही आपके आसपास कौन-कौन से डीलर है ये भी चेक कर सकते हैं। तो इन सारे फीचर्स के बारे में इस ऐप्स में जानते हैं। तो video को शुरू करते हैं। सबसे पहले मोबाइल में प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ सर्च में mera ration लिख करके और सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद ये एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में डाउनलोड, डाउनलोड कर लेना है और मैं पहले से ही डाउनलोड कर लिया हूँ। इसको यहाँ से ओपन करते हैं। ओपन कर लेने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है। अब यहाँ पर ration card नंबर को डालना है। यहाँ पर ration card नंबर डाल देते हैं। ration card नंबर डालने के बाद यहाँ पर सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर जितने भी सदस्य का नाम है ration card में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर नाम भी मिल जाएगा और रिलेशनशिप, ठीक है। और नीचे में है select state district, mobile number डाल करके और यहाँ पर माइग्रेशन रिमार्क्स पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा ration card में जितने सदस्य का नाम है उनका नाम रहेगा यहाँ पर। और दूसरा ऑप्शन है नो your entitlement, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आधार नंबर से भी देख सकते हैं, ration card नंबर से भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर ration card नंबर डालते हैं। ration card नंबर डालने के बाद यहाँ पर सबमिट करना है। तो यहाँ पर देखिए ये खुल के आ चुका है। कितना आपको गेहूँ, कितना चावल आपको मिलता है, ये सब जानकारी आपको मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर स्टेट अब यहाँ पर ईयर्स भी मिलेगा, देखने देखने को मिलेगा। और ये दूसरा हो गया फीचर्स। उसके बाद यहाँ पर आधार नंबर से भी देख सकते हैं। उसके बाद बैक बैक करते हैं, यहाँ पर है नरबी राशन शॉप। आप, आपके आसपास कौन कौन से नज़दीक में डीलर है उन सब का आप यहाँ पर देख सकते हैं जीपीएस ऑन करके। नज़दीकी दुकानदार कौन है। उसके बाद है ऑनर्स स्टेट, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप जिस भी स्टेट को देखना चाहते हैं आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखिए सेल क्वांटिटी आउट, ये सब जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगा। और आपको यहाँ पर है माई ट्रांजैक्शन, इस पर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर ration card नंबर डा, डालना है। तो चलिए यहाँ पर ration card नंबर डाल देते हैं और सबमिट पर क्लिक करते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इसमें बताया गया है आप रेगुलर राशन लाते हैं या नहीं लाते हैं, ये सब जानकारी किस कौन कौन से तारीख को आप राशन लाए हैं, उसका राइस वेट मतलब चावल गेहूं, ये सारी जानकारी इसमें मिलेगा। और किन के नाम से है ये ration card number, Vinod Kumar Chaudhary, ये ration card नंबर है यहाँ पर। और अब अगला फीचर्स के बारे में जानते हैं, एलिजिबिलिटी। यहाँ पर ration card नंबर डालना है, तो चलिए यहाँ पर ration card नंबर डाल देते हैं और सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद में बेनिफिशरी, यहाँ पर इसका स्टेटस भी देख सकते हैं, यस या नो। उसके बाद है अगला अगला यहाँ आधार आधार नंबर से भी देख सकते हैं। और उसके बाद है यहाँ पर आधार सीडिंग, मतलब आपका aadhar card जो है ration card के साथ जुड़ा है या नहीं, ये चेक करने के लिए आप यहाँ पर आधार नंबर भी डालकर देख सकते हैं या ration card भी नंबर डाल करके देख सकते हैं। तो यहाँ पर ration card नंबर डाल देते हैं।
ration card नंबर डालने के बाद यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर जितने भी नाम हैं उनके सामने में आधार सीडिंग मतलब यस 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 यस, ये आधार आधार से ration card जुड़ा हुआ है। तो ये सब आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद है सुगेशन फीडबैक, यहाँ पर कार्ड नंबर डाल करके, मोबाइल नंबर डाल करके आप देख सकते हैं। कार्ड नंबर, मोबाइल नंबर और फीडबैक रेटिंग और सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये है लॉगिन का ऑप्शन है, ये केवल आधिकारिक के लिए है, ऑफिशियल लॉगिन है ये। ये आप नहीं खोल सकते हैं इसको, अधिक सरकारी ये लॉगिन है, सरकार जो अधिकारी होंगे वही वही खोल सकते हैं इसको, तो इसको कुछ नहीं करना है। तो ये सारी जानकारी आपको इसमें से आप देख सकते हैं। ration card में आपका aadhar card जुड़ा है या नहीं, आपके आसपास कौन-कौन से डीलर मौजूद है, ये भी देख सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आपको ये mera ration apps में आपको देखने को मिलेगा। तो thank you, मिलते हैं अगले video में।